मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि एक नवंबर 2020 का दिन में सरासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ एक नवंबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है प्रती पदा नक्षत्र है भरनी पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है रवी वार आज के दिन सुर्य उदय का समय है छे बजी के तैंतीस मिनट में सुर्य अस्त का समय है पांच बजी के पैंतीस मिनट में रितू है है मन्त आज का दिन काल है इग्यारह घंटे दो मिनट बारह सेकेंड का महिना है कारतिक आज के दिन सुभ समय सुरू होता है इग्यारह बजी के 42 मिनट एम से बारह बजी के 26 मिनट पी एम तक असुभ काल सुरू होता है चार बजी के 7 मिनट पी एम से चार बजी के 51 मिनट पी एम तक राहु काल सुरू होता है चार बजी के 12 मिनट पी एम से पांच बजी के 35 मिनट पी एम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके दामपत्ते जीबन के बरे में दोस्तों दामपत्ते जीबन के द्रिष्टी कोंसे आपका शमय सामानने से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज के दिन संभाबना है कि हसी मजा के दोरान कोई पुरानी बात उभर कर सामने आएगी और इस कारण से आने वाले शमय के दोरान आपके दामपत्ते जीबन में आपको पड़े सानी का सामना करना पड़ेगा लेकिन आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक नौकडी करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके नौकडी के दृष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही ज्यादा बिहतर और सांदर है दोस्तों आज के दिन आपके नौकडी के छित्र में आपका बोस आपका सिनियर आपका सहकर्मी आपका कर्मचाडी ये सभी लोग आपकी सहायता करेंगे और इस कारण से आने वाले शमय के दोरान आपके नौकडी के छित्र में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा वैसे अगर आपके सुवास्त की बात करें तो सुवास्त के दृष्टी कौन से भी आपका शमय बहुत ही जयादा बिहतर और सांधर है लेकिन अगर आपके धन शम्पती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान ने रहेगा न जयादा बेहतर न जयादा खराब दोस्तों आज के दिन आपको अपने खर्चे पर अपने फिजूल खर्ची पे ध्यान देना होगा, कंट्रोल करना होगा क्योंकि आज के दिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान धन संपती के मामलों में आपको पड़ेसानी का सामना करना पड़ेगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है हरा और फिरोजी आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है आठ यनी की एट दोस्तों आज अपने समय को बेहतर और सांदार बनाने के लिए एक बहुत ही ज्यादा सामान्य टोटका है उस टोटके को आपको आजमाना होगा आपको करना क्या है कि आज के दिन हनुमान जी पर बजरंग बली पर सिंदूर का चोला चड़ाएं अगर आप ऐसा करते हैं बजरंग बली पर अगर आप सिंदूर का चोला चड़ाते हैं तो आपका आने वाला समय सांदार हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद